Hello friends, welcome to my YouTube channel fun library और आपका स्वागत है मेरे चैनल पे। और इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि free fire को कैसे खेलना है। ये बेसिकली उन लोगों के लिए है ये गेम जिन्होंने अभी फ़िलहाल में ही free fire को डाउनलोड किया है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो जैसे कि आप देख सकते हैं, जैसे ही आप गेम ओपन करते हैं आपको कुछ इस तरीके का इंटरफेस देखने को मिलता है, जिसमें काफ़ी सारे ऑप्शंस हैं। टॉप लेफ़्ट कॉर्नर पे जो है आपको देख सकते हैं आपकी आईडी, आपके कितने पासेस हैं, कॉइन्स कितने हैं आपके पास, ठीक है, डायमंड्स वगैरह कितने हैं। टॉप राइट कॉर्नर्स पे सेटिंग, मैसेज और अब बाकी ऑप्शंस हैं, ठीक है। लेफ़्ट साइड में देखेंगे आप कैरेक्टर, वॉल, पैट और ये कलेक्शन वगैरह के आइटम्स आपको दिखेंगे। कैरेक्टर्स में आप जाएंगे तो आपको कैरेक्टर्स वगैरह आप चूज़ कर सकते हैं, ठीक है, अलग-अलग कैरेक्टर्स, ठीक है। फ़िलहाल तो मैंने यही चूज़ किया है। और पेट वगैरह में जाएंगे तो आपको अलग-अलग पेट के अवतार जो है आप ले सकते हैं, अवतार्स भी ले सकते हैं। वेपन्स वगैरह के आपको डिटेल्स दिखाएंगे, व्हीकल्स वगैरह दिखाएगा। इस पे आपको ज़्यादा ध्यान नहीं देना है फ़िलहाल, तो आपको जो है बेसिक कोई भी कैरेक्टर लीजिए, ठीक है। और सेटिंग्स इंपॉर्टेंट है बहुत, जो कि मैं आपको अभी बता देता हूँ। सेटिंग्स आपका टॉप राइट कॉर्नर पे आप देख रहे होंगे, वो जो व्हील बटन था उस पर मैंने क्लिक किया। बेसिक सेटिंग्स है ये आपकी, जिनको आपको ज़्यादा छेड़ना नहीं है। आप डिपेंड करता है कि आप अल्ट्रा मोड में खेलना चाहते हैं, स्टैंडर्ड मोड में खेलना चाहते हैं, स्मूथ मोड में खेलना चाहते हैं, जो भी आपको कंफर्टेबल लगता है आप खेल सकते हैं। बट मैं प्रेफर करता हूँ अल्ट्रा मोड में, तो मेरी सेटिंग्स उसी हिसाब से है। इसके अलावा कंट्रोल्स में जाके आप जो है बेसिक सेटिंग कर सकते हैं अपनी कस्टम हुड की, कि आपका जो फायर बटन है वो कहाँ होना चाहिए, कितना बड़ा होना चाहिए, ताकि अगर कोई प्लेयर सामने आए तो उसको फटाफट से शूट कर सके। इसी हिसाब इसी तरीके से आपके बाकी ऑप्शंस है, जंप का, सिट, ये बैठने वाला है, ये लेटने वाला है, ये मेडिकल किट का है और बैग। इसी तरीके से सारे ऑप्शंस को आप सेव करके आप इसको कंफर्म कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद मैं आपको मोड्स बताने जा रहा हूँ। टॉप राइट कॉर्नर पे आप देख रहे होंगे क्लासिक, और ये एक, एक सोलो बंदे का जो है एक आपको लोगो दिख रहा होगा। यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो स्क्वाड, डुओ और सोलो का ऑप्शन दिखता है, क्योंकि अभी नए हैं तो नए हैं तो आपको सोलो ही खेलना है, ठीक है। और इसमें फ़िलहाल तो आपको क्लासिक मोड ही सबसे बेस्ट रहेगा, ठीक है। रैंक्ड वगैरह आप खेल सकते हैं, बट थोड़ा लेवल अप होने के बाद। तो चलिए ये मैं दिखाता हूँ आपको। मैंने बर्म्यूडा पे क्लिक किया और स्टार्ट पे क्लिक किया, तो जैसे कि आप देख रहे हैं ये इस तरीके से आता है। ये बेसिकली आपको वार्म अप का टाइम मिलता है, यहाँ पे आपको कुछ करना नहीं है, बस आप यहाँ देख सकते हैं कि कौन-कौन से प्लेयर आपके टॉप थ्री रैंक प्लेयर्स हैं, आपकी रैंकिंग क्या है। थोड़ा सा वेट कीजिए, गेम अपने आप शुरू हो जाएगा।
और जैसे कि देख रहे हैं हमारा गेम हो गया है शुरू। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, अभी इजेक्ट नहीं करना है, हमें सबसे पहले मैप पे क्लिक करना है टॉप लेफ्ट कॉर्नर पे, और हमें कोई भी जगह चूज़ करनी है, हम किसी भी जगह को पिन कर सकते हैं, ठीक है, किसी भी जगह उतर सकते हैं जो भी नज़दीक हो प्लेन के, ठीक है। तो हम उस जगह पे जा सकते हैं और आपको जैसे ही उस न, उस लोकेशन के थोड़ा सा नज़दीक हो आपको उसके बाद ही इजेक्ट करना है, पहले इजेक्ट नहीं करना है, ठीक है। तो आप और इजेक्ट करते ही हम प्लेन से बाहर आ जाते हैं, ठीक है। और इसके बाद हमें थोड़ी देर तक सर्फ करना है जब तक हम अपने लोकेशन तक नहीं पहुंच जाएं, क्योंकि अब प्लेन से निकलते ही अगर आपने पैराशूट ओपन कर दिया तो आप उसी जगह के आसपास ही गिर जाएंगे जहां आपने पैराशूट ओपन किया है। थोड़ी देर तक आपने सर्फ किया, उसके बाद हमने पैराशूट लोकेशन के पास आने के बाद पैराशूट ओपन किया और हम उतरते ही सबसे पहले क्या करेंगे, हमें अपनी जो है सारी ज़रूरी चीज़ें इकट्ठी करनी है, जैसे गन्स हो गई, शॉर्ट रेंज, हमें एक शॉर्ट रेंज की गन चाहिए होगी, ठीक है, क्योंकि अगर क्लोज़ रेंज में अगर हमारी कोई कॉम्बैट हुई किसी प्लेयर के साथ तो हम उसको क्लोज़ रेंज की गन के साथ ही उसको मार सकें। लॉन्ग रेंज के लिए एक हमें गन चाहिए होगी, ठीक है, राइफल वगैरह कुछ भी ले सकते हैं आप, बहुत सारे इसमें ऑप्शंस हैं। एक नई वीडियो में अलग से बना दूंगा जिसमें आपको पूरी डिटेल्स दूंगा कि कौन सी शॉर्ट रेंज गन अच्छी रहेगी, कौन सी लॉन्ग रेंज की गन होती है अच्छी, ठीक है, और जो आप ले सकते हैं और जो जिसकी परफॉर्मेंस और जो है डैमेज काफ़ी ज़्यादा होता है, वो सारी चीज़ें मैं अलग वीडियो बना दूंगा आपके लिए, ठीक है। फ़िलहाल तो हम आ, हमें मेरे को एक बैग मिल चुका है, ठीक है, एक हमें पिस्टल मिल चुका है। हम इसी तरीके से हम बाकी घरों में जाके जो है सारी लूट्स करेंगे और जो जो हमें ज़रूरी चीज़ें हैं सारी इकट्ठी कर लेंगे हम, ठीक है। हमें बुलेट प्रूफ वेस्ट मिल चुका है, हमें प्लाज्मा गन मिल चुका है, हमें बहुत और भी एक गन मिल चुकी है, ठीक है। इस तरीके से हम सारी चीज़ें अपनी इकट्ठी करेंगे इससे पहले कि कोई प्लेयर हमारे पास आए या हम किसी प्लेयर के पास जाएं, ठीक है। पूरे घर को हम अच्छे से देखेंगे, छत पे जाके भी देखेंगे, छत पे बेसिकली हमें मिल ही जाता है, ठीक है। और इस तरीके से हमें जो भी ज़रूरी चीज़ें हम उसको ले सकते हैं। और राइट लेफ़्ट कॉर्नर पे आप देख रहे होंगे एक बैग का ऑप्शन दिख रहा होगा आपको। अगर आप इस पर क्लिक करते हैं बैग के ऑप्शन पे तो जो जो हमने चीज़ें इकट्ठी की है वो सारी हमारी बैग में आपको देख सकते हैं आप। ग्रेनेड वगैरह, मैग मैगज़ीन वगैरह हमने ली है, ठीक है, एस जी एम ओ ले रखी है मैंने, ठीक है। और जो गन्स है वो तो हमारी ऑब्वियसली आपको दिख ही रही होगी, यहाँ पे देखिए ये गन है हमारी प्लाज्मा और इसके अलावा बाकी गन भी है, ठीक है। तो इस इस तरीके से जो है हम ये इस तरीके इस आ, सारी गेम गेम के अंदर जो है जहाँ जहाँ हमें जो भी मिल सकता है पहले वो इकट्ठी करेंगे, उसके बाद किसी फ़ाइट में इन्वॉल्व होंगे, ठीक है। तो हम अभी देखते हैं दूसरे घर के एक्सप्लोर करते हैं, ठीक है। तो चलिए, तो इस तरीके से हम देखिए, और देखिए जैसे कि मेरे सामने एक प्लेयर ऑलरेडी मुझे दिख रहा है, ठीक है। तो हम कोशिश करेंगे कि हम इसको मारें, क्योंकि अगर आप नहीं मारेंगे तो वो आपके ऊपर ज़रूर अटैक करेगा। तो वो क्योंकि उसने कार ले ली तो वो आगे निकल चुका है। और वो देखिए हमने उसमें उसकी कार को डैमेज कर दिया है और अनफॉर्चुनेटली उसने हमें शूट कर दिया है। हमने कई राउंड फायर किए, लेकिन कोई बात नहीं, ये आपको बस बताने के लिए था, ठीक है। इस तरीके से देखिए, आपको इससे पहले कि दूसरा प्लेयर आपको किल करे, आपको उसको किल करना है, ठीक है। आप कितने भी बॉडी शूट कर लें, प्लेयर जल्दी नहीं मरेगा, लेकिन अगर एक हेड शॉट उसने कर दिया अच्छा, और वो भी अच्छे गन से, तो आपको एक शॉट भी आपको मार सकता है, ठीक है, जो कि उसने किया हमें, ठीक है। लेकिन कोई बात नहीं, ऐसे आपको जो है प्लेयर से बचना है, आपको अच्छी अच्छी गन्स लेनी है और आपको शूट करना है, उनके हेड शूट करना है, ठीक है। बॉडी पे शूट करेंगे तो वो बॉडी आर्मर उसको काफ़ी हद तक उसको बचाएगा और आपके कुछ राउंड के बाद तक भी वो बंदा रह, बचा रहेगा, ठीक है। तो इस हिसाब से जो है आप कोशिश कीजिएगा कि हेड शूट कीजिए। हेड शूट आपको ऑब्वियसली अभी नहीं आएगा करना, वो धीरे धीरे प्रैक्टिस पे आ जाएगा, बट it's okay. आप इस तरीके से जो है गेम प्ले कर सकते हैं। बेसिक चीज़ें मैंने आपको बता दी, ओके। अगर आप चाहते हैं कि मैं आपको कुछ और भी गेम में बताऊं तो वो आप मुझे कमेंट कीजिए, आप मुझे बताइए कि मैं आपको, आपको किस तरीके के वीडियो चाहिए। आगे मैं गन वाली वीडियोस ऑब्वियसली लाने वाला हूँ, जिसमें मैं आपको बताऊँगा कि जो है गन्स कौन-कौन सी यूज़ करनी है, ठीक है। हर गेम प्ले करने के बाद कुछ ना कुछ ऑप्शंस आपको मिलता है। जैसे देखिए आप, मैंने किल कितनी की, डैमेज 94 का दिया था मैंने, पर फिर भी वो नहीं मरा, ठीक है। रिवार्ड्स वगैरह मुझे मिलता है, ठीक है। और फिर हम बैक कर देंगे। तो ये चीज़ें हैं गेम में जो आपको ध्यान रखनी है, ठीक है। अगली वीडियोस मेरी आने वाली है, ठीक है, कौन-कौन सी गन्स यूज़ करनी है आपने, इस तरीके की मैं पूरी गन्स के ऊपर डिटेल दूंगा ताकि आपको पता चले कि कौन सी गन्स आप ले सकते हैं और किस गन को लेके आप जीत सकते हैं, ठीक है। तो अपनी जो है ये वीडियोस देखते रहिए, अपने फ्रेंड्स को शेयर कीजिए, कमेंट्स कीजिए, मुझे बताइए वीडियो कैसी लगी और मैं इसमें क्या आपके लिए अच्छा कर सकता हूँ, ठीक है। चलिए मिलते हैं फिर अगले अगले हफ्ते और अगले वीडियोस में। Till then, thank you very much for watching this video. Have a.